Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। So students, myself Neha Verma, your kindergarten teacher. So students, आप तो समझ ही गए होंगे कि आज भी हम पढ़ेंगे एक कविता और आज की हमारी कविता का नाम है सर्कस के अंदर। सर्कस देखा है आपने कभी स्टूडेंट्स? सर्कस में क्या होता है? सर्कस में बहुत सारे जानवर होते हैं, तरह तरह के हमें करतब दिखाते हैं और joker भी होता है जो हमें पूरे टाइम हंसाता है। अगर आपने नहीं देखा तो जरूर एक बार सर्कस देखिए, जाइए और सर्कस देखिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलो हमारी आज की कविता पढ़ते हैं जिसका नाम है सर्कस के अंदर। ओके स्टूडेंट्स, चलो स्टार्ट करते हैं। हम पहुंचे सर्कस के अंदर, हम पहुंचे सर्कस के अंदर, कार चलाता देखा बंदर, कार चलाता देखा बंदर, कुत्ता साइकिल चला रहा था, कुत्ता साइकिल चला रहा था, बंदर पानी पिला रहा था, बंदर पानी पिला रहा था, काला भालू नाच रहा था, काला भालू नाच रहा था, तोता तोता पुस्तक बांच रहा था, तोता पुस्तक बांच रहा था। तो देखा स्टूडेंट्स आपने कितनी नई नई चीजें सर्कस में होती हैं। कभी आपने बंदर को कार चलाते देखा है? सर्कस में बंदर कार चलाते हैं, उसके बाद कुत्ते साइकिल चलाते हैं, बंदर सबको पानी पिलाता है, भालू नाचता है और तोते तो किताब पढ़ते हैं, है ना स्टूडेंट्स? चलिए एक बार फिर से कविता पढ़ते हैं सर्कस के अंदर। हम पहुंचे सर्कस के अंदर, हम पहुंचे सर्कस के अंदर, कार चलाता देखा बंदर, कार चलाता देखा बंदर, कुत्ता साइकिल चला रहा था, कुत्ता साइकिल चला रहा था, बंदर पानी पिला रहा था, बंदर पानी पिला रहा था, काला भालू नाच रहा था, काला भालू नाच रहा था, तोता पुस्तक बांच रहा था, तोता पुस्तक बांच रहा था। है ना स्टूडेंट्स? तो ये थी हमारी कविता सर्कस के अंदर। ओके स्टूडेंट्स, तो ये कविता और ऐसी बहुत सारी कविताएं आपको मिल जाएंगी हमारी मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर। मैग्नेट ये वेबसाइट पे जाइए, क्लास किंडरगार्टन चूज करिए। उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको जूनियर किंडरगार्टन में आपको कविताएं, कहानियाँ, हमारा पूरा सिलेबस किंडरगार्टन का सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा, राइट? और क्या क्या मिलता है magnet brains पर? यहाँ पर स्टूडेंट्स आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। ठीक है, तो बस कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। सो स्टूडेंट्स, चलिए फिर से मिलेंगे एक और नई कविता के साथ। Till then, bye bye, take care.